Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मैं हूं khomesh sahu और मैं आपको पढ़ा रहा हूं Engineering Mechanics. ओके डियर, जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे होंगे कि आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है analysis of forces in truss member by using the section method, by using the section method, right. अभी तक मैं आपको ज्वाइंट मेथड का कंसेप्ट सिखाया है, राइट, और उसको कैसे, अ, ट्रस के प्रॉब्लम में अप्लाई करना है, राइट। इन, इन सारी बातों पे हमने डिस्कस किया और नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स भी किए हैं dear, number of problems clear है। तो यदि आप केयर किए होंगे, जब मैं नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स आपको, अ, करवाया by using the joint method, right, तो, अ, कई ऐसे प्रॉब्लम्स थे, स्टार्टिंग के जो प्रॉब्लम्स थे उसमें आप देखे होंगे कि सभी मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट कीजिए, ऐसा बात हुआ था। फिर आगे और भी मैं प्रॉब्लम्स कराते गया, फिर आप देखे होंगे कि मैंने, अ, कुछ पर्टिकुलर मेंबर्स में गिवन ट्रस के स्ट्रक्चर में कुछ पर्टिकुलर मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना सिखाया by using the joint method. Clear बात है। तो जब, जब हम लोग पूरे ट्रस के एनालिसिस करने गए, मतलब सभी मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने गए, है ना, ज्वाइंट टू ज्वाइंट कंसीडर करते गए हम लोग, राइट। तो आप एक चीज केयर किए होंगे डियर कि ना हर एक मेंबर फोर्स, हर एक मेंबर फोर्स एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हुआ करता था। आ रही बात समझ में? एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हुआ करता था, मतलब एक पर्टिकुलर मेंबर फोर्स की वैल्यू यदि आपको फाइंड आउट करना है तो हो सकता है, हो सकता है कि उसके पहले आपको, है ना, कुछ और मेंबर्स में भी फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना पड़े। ये चीज आप केयर किए होंगे, ये चीज आप केयर किए होंगे क्योंकि joint to joint, joint to joint members connect होते हैं। अरे बात समझ में, ज्वाइंट टू ज्वाइंट मेंबर्स आपस में कनेक्ट होते हैं, राइट। तो, तो वो कैसे होते हैं, आपस में डिपेंडेंट होते हैं डियर। हर एक फोर्स का, अ, जो वैल्यू आप जब फाइंड आउट करने जाओगे तो आपस में वो कैसे होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं। क्लियर है? तो कभी-कभी ना, कभी-कभी ऐसा देखने को मिलेंगे जब नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो पर्टिकुलर मेंबर फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है, राइट। तो ज्वाइंट मेथड ना काफी महँगा पड़ सकता है आपको, काफी लेंदी हो सकता है ज्वाइंट मेथड को अप्लाई करके उस पर्टिकुलर मेंबर फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना। आ रही बात समझ में? बिकॉज अननेसेसरी हमको और भी मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना पड़ जाता है, क्योंकि, क्योंकि उन मेंबर्स में, अ, जब फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाओगे तो वो डिपेंडेंट हो जाता है। क्लियर बात है जी? ओके, तो ये जो Section Method है, है ना, यही रीजन है कि Section Method का, आ, है ना पिक्चर में आना कि पर्टिकुलर मेंबर में जब फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की बात होगी, है ना, या फिर मैं बोलूं फ्यू मेंबर्स, बहुत ही कम मेंबर्स में जब फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की बात होगी तो आपको प्रीफर करना चाहिए Section Method। Section Method। ऐसा नहीं कि आप जॉइंट मेथड को प्रीफर नहीं कर सकते, है ना, मैंने तो आपको सभी मेंबर्स में भी फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना सिखाया है, as well as, as well as few members में भी जब फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की बात होती है तब भी मैं आपको, अ, जॉइंट मेथड यूज करके, है ना, अ, फोर्स का एनालिसिस करना सिखाया हुआ है। लेकिन कुछ ऐसे स्टैंडर्ड प्रॉब्लम्स होंगे ट्रस के डियर, कुछ ऐसे स्टैंडर्ड प्रॉब्लम होंगे, है ना, और पर्टिकुलर मेंबर में फोर्स की वैल्यू, अ, फाइंड आउट करने की बात होगी या फिर बहुत ही कम मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की बात होगी, तो जॉइंट मेथड काफी महँगा पड़ सकता है आपको, राइट, काफी लेंदी, काफी लेंदी, अ, मेथड पड़ सकता है। क्लियर है? तो आप, आप ये है ना, ये नोट पॉइंट कुछ, अ, है ना राइट डाउन कर सकते हैं डियर। यहाँ पे मैं टू नोट पॉइंट्स लिख के रखा हुआ हूँ, देखिए तो जरा इसमें क्या लिखा हुआ है। First note point joint method के लिए है and second note point Section Method के लिए है, राइट। देखिए तो जरा, generally joint method, generally joint method is applied when forces are required, when forces are required in many members और ऑल मेंबर्स। क्लियर है? जब मैं जॉइंट मेथड की बात करूँगा तो आपको मेनी मेंबर्स या फिर ऑल मेंबर्स में फोर्स रिक्वायर्ड होगा, या फिर क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि, कि आपको गिवन ट्रस की स्ट्रक्चर में, आ, सभी मेंबर्स फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है या फिर, अ, मेनी मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो आपको प्रीफर करना चाहिए joint method. Clear? Section Method के लिए देखिए तो जरा यहाँ पे generally section method, section method is applied when forces required, है ना, section method is applied when forces required in few members. Sir few members का मतलब, तो फ्यू मेंबर्स का मतलब डियर टू मेंबर्स, वन मेंबर्स, है ना, और थ्री मेंबर्स, इस तरह से, है ना। जब भी मतलब मोर मेंबर्स की बात नहीं होगी, मोर मेंबर्स मतलब फाइव मेंबर्स, सिक्स मेंबर, इस तरह के, इस तरह की जब बात नहीं होती है, बहुत ही फ्यू मेंबर्स में आपको, अ, फोर्सेस का एनालिसिस करने की बात होगी, तो आपको प्रीफर करना चाहिए Section Method, राइट। और मैनी मेंबर्स या फिर मोर मेंबर्स या फिर सभी मेंबर्स में फोर्स की एनालिसिस करने की बात होगी तो आपको प्रीफर करना चाहिए जॉइंट मेथड, राइट। तो इन बातों को आप फील कर पाओगे डियर, इन बातों को आप फील कर पाओगे तब जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, तो नंबर ऑफ क्वेश्चन, क्लियर बात है, ओके। तो चलिए फिर मैं स्टार्ट करता हूं Section Method, है ना। तो जिस तरह मैं जॉइंट मेथड के कंसेप्ट को छोटे-छोटे स्टेप में ब्रेक करके आपको बताया था डियर कि कैसे आपको जॉइंट मेथड के कंसेप्ट को अप्लाई करना है for the given truss structure, और I can say for the analysis of forces in member in given truss structure. मैंने आपको, है ना, छोटे-छोटे पॉइंट में ब्रेक करके समझाया था जॉइंट मेथड के कंसेप्ट को। तो ठीक उसी तरह मैं Section Method के कंसेप्ट को भी, है ना, छोटे छोटे पॉइंट में ब्रेक करूंगा, सो that, सो that आप, आप जिस तरह ज्वाइंट मेथड के कंसेप्ट को अप्लाई करना बहुत ही आसानी से सीख, अ, सीख गए, है ना, उसी तरह इस Section Method के भी कंसेप्ट का बहुत ही आसानी से, अ, अप्लाई करना सीखेंगे डियर। ओके, और मैं उम्मीद करता हूं कि ज्वाइंट मेथड के कंसेप्ट बहुत ही अच्छे वे में क्लियर हो गए होंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चन आपसे बन रहे होंगे, सॉल्व हो रहे होंगे। क्लियर बात है? तो चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं Section Method. ओके डियर, तो जब हम Section Method को यूज करके गिवन ट्रस के स्ट्रक्चर का एनालिसिस करने जाएंगे, या फिर मैं कहूं फ्यू मेंबर्स में फोर्स का एनालिसिस करने जाएंगे, तो, तो मेरे को ना कुछ स्टेप फॉलो करना चाहिए, राइट, कुछ स्टेप फॉलो करना चाहिए। जैसा कि मैं ज्वाइंट मेथड में आपको, अ, बेसिक स्टेप फॉलो करना सिखाया हुआ था, तो ठीक उसी तरह इधर भी मैं कुछ बेसिक स्टेप फॉलो करने की बात करूंगा डियर, है ना, फॉर मोर क्लियर, राइट, और I can say for, uh, just for simplification. Clear? तो चलिए, तो देखिए तो जरा फर्स्ट स्टेप क्या कहता है, right. Step number 1, draw FBD of whole truss structure, right. Whole truss structure का मैं सबसे पहला क्या बनाऊंगा, एफबीडी ड्रॉ करूंगा। Okay, FBD that means free body diagram, and find external support reaction by using static equilibrium equation. याद कीजिए तो हम लोग ज्वाइंट मेथड के कंसेप्ट को जब डिस्कस किए थे तो पहला स्टेप यही था क्या उसके लिए भी, राइट। तो आप देखेंगे पहला स्टेप तो वही रहता है मेरे लिए, राइट, कि मैं ना, मैं सबसे पहले सपोर्ट रिएक्शंस को फाइंड आउट कर लेता हूं by using the static equilibrium equation, by using the static equilibrium equation. तो देखिए तो जरा, है ना, यहाँ पे एक ट्रस के स्ट्रक्चर लिया हूं मैं, ओके, इस ट्रस के स्ट्रक्चर में आ, मैं सपोर्ट रिएक्शन सबसे पहले फाइंड आउट करूंगा। ओके, सबसे पहला सपोर्ट रिएक्शन फाइंड आउट करूंगा, तो इसके लिए मेरे को एफबीडी ड्रॉ करना होगा। तो मैं ये देखो, ये हिंज सपोर्ट है, इसको सेपरेट करूंगा, इसको सेपरेट करूंगा डियर। तो यहां पे आप देखोगे दो सपोर्ट रिएक्शन पिक्चर में आएगा, दो सपोर्ट रिएक्शन पिक्चर में आएगा। ओके, तो मैं क्या करता हूं ना, इसको, इसको मैं, आ, ये ग्रीन कलर से शो करता हूं, राइट। ये देखिए आर ए एक्स और आर ए वाई, क्लियर बात है क्या? सिमिलरली इस, इस रोलर सपोर्ट को भी मैं सेपरेट करूंगा। फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब तो ये होता है ना, राइट। इस ट्रस के स्ट्रक्चर को यदि मैं एक बॉडी कंसीडर करूं तो, तो मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाने जाऊंगा तो सपोर्ट को सेपरेट करूंगा जी। ओके, तो देखिए तो जरा यहाँ पे रोलर सपोर्ट है तो एक रिएक्शन फोर्स आएगा क्या पिक्चर में, that is perpendicular to the surface, तो आर डी वाई, राइट। तो ये जो सपोर्ट रिएक्शंस है इसकी वैल्यू मैं फाइंड आउट कर लूंगा डियर, इसकी वैल्यू मैं फाइंड आउट कर लूंगा by using the static equilibrium equation, by using the static equilibrium equation, right. तो स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशंस मेरे पास कितने होंगे, इस बॉडी है ना, इस ट्रस के स्ट्रक्चर को कंप्लीट बॉडी कंसीडर करूंगा तो, तो यहाँ पे ये जो फोर्स सिस्टम को आप देख पाओगे है ना, तो ये इस बॉडी में, इस प्लेन बॉडी में है ना, कोप्लेनर फोर्स सिस्टम की तरह होगा। और कोप्लेनर और मतलब क्या हुआ यहाँ पे, coplanar non concurrent force system की तरह होगा। तो इन अननोन्स को फाइंड आउट करने के लिए मेरे पास थ्री स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन होंगे डियर। कितने होंगे बताइए तो थ्री स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन होंगे। ओके, तो summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero and net moment about any point equal to zero. Clear बात है, थ्री स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन यूज कर लूंगा मैं, है ना, और इन सपोर्ट रिएक्शंस को मैं क्या कर लूंगा बताइए तो फाइंड आउट कर लूंगा। क्लियर बात है जी। ओके सर, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा बताइए तो, देखिए तो जरा, draw forces in required member either tension और कंप्रेशन, राइट। ड्रॉ फोर्सेस, यहां पे देखिए तो इन रिक्वायर्ड मेंबर, राइट। तो याद कीजिए हम लोग ज्वाइंट मेथड की जब बात करते थे, है ना, तो जैसे मैंने आपको बताया कि ज्वाइंट मेथड है ना मोर यूजफुल होता है जब आप आ, सभी मेंबर्स में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाते थे, राइट। तो सभी मेंबर्स में हम लोग फोर्स को रिप्रेजेंट कर देते थे, है ना, और सभी मेंबर्स में फोर्स कर फोर्स को रिप्रेजेंट करने का मतलब ज्वाइंट में फोर्स को रिप्रेजेंट कर देना, ज्वाइंट मेथड में ऐसे ही होता था, राइट। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि जो Section Method है डियर, है ना, ये जनरली यूज किया जाएगा, राइट, जब फ्यू मेंबर्स में आपको फोर्सेस का एनालिसिस करना हो, राइट। आ रही बात समझ में? तो जिन मेंबर्स में आपको फोर्सेस का एनालिसिस करना हो, राइट, मतलब रिक्वायर्ड मेंबर, उसमें फोर्सेस को क्या करना है आपको ड्रॉ करना है। This is the second step, right. और फोर्सेस जो होगा या तो टेंशन होगा, या तो टेंशन होगा, या तो कैसा होगा, कंप्रेशन होगा। तो आपको पता है डियर, है ना, कि मैं, मैं ये बात बोल के रखा हूं आपको कि throughout the chapter, throughout the chapter of the truss, है ना, जहां भी फोर्सेस की अजम्पशंस की बात होगी, राइट, तो मैं हमेशा टेंसाइल अज्यूम करते जाऊंगा throughout the chapter, right. तो यहाँ मैं भी, है ना, यहाँ पे मैं फिर से लिख के रखा हूँ dear, assuming them, assuming them मतलब उन फोर्सेस को, राइट, इन टेंशन, मैं टेंशन में अज्यूम करूंगा, that is nothing but the away from the joint, away from the joint. Clear बात है जी, ओके। तो चलिए तो जरा, है ना, सपोज, सपोज इस ट्रस की स्ट्रक्चर में, सपोज इस ट्रस की स्ट्रक्चर में आपको एक पर्टिकुलर मेंबर की बात हो रही है एफ बी सी, है ना, जिसमें फोर्स का एनालिसिस करना है आपको। क्लियर बात है, ओके। तो मैं, मैं, मैं मेंबर को देखूंगा, बीसी मेंबर कहाँ है बताइए तो, ये देखिए बीसी मेंबर, राइट। तो इसमें फोर्स को रिप्रेजेंट करूंगा, तो फोर्स को रिप्रेजेंट कैसे करूंगा देखिए जरा, ये देखिए तो ये इस तरह से मैं फोर्स को रिप्रेजेंट करूंगा, away from the joint, away from the joint. This is the F B C, this is the F B C. Very carefully समझिएगा डियर, मैं फोर्स को कैसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, राइट।
Away from the joint, away from the joint. Tension हुआ क्या है, टेंसाइल नेचर। ओके, इस तरह से मैं इसको रिप्रेजेंट कर दूंगा। क्लियर बात है? Okay, now very most important step, very most important step. Actual में आपका जो Section Method का जो, अ, स्टेप है ये यहीं से स्टार्ट होता है, राइट। तो देखिए तो जरा, cut this members, cut this members, है ना, कट दिस मेंबर्स। कभी कभी ऐसा होगा कि आपको टू मेंबर्स में फोर्स, अ, पूछेगा और Section Method एनालिसिस करने जाओगे तो क्या करोगे आप, टू मेंबर्स में फोर्स को रिप्रेजेंट कर दोगे। तो अभी तो फिलहाल मैं एक ही मेंबर्स की बात किया, कर रहा हूं मैं, बीसी मेंबर, है ना। तो उस मेंबर, अ, को क्या करना है बताइए, तो कट करना है। क्या करना है, कट करना है by an imaginary section, by an imaginary section. और वो जो सेक्शन होगा दैट इज लाइन और कर्व, दैट इज लाइन और कर्व। जिस सेक्शन से मैं कट करने जाऊंगा, जिस सेक्शन से मैं कट करने जाऊंगा, या तो वो लाइन हो सकता है या तो वो क्या हो सकता है बताइए, तो कर्व हो सकता है। क्लियर? ओके, उसके बाद देखिए तो जरा, सच दैट, सच दैट है ना, जब मैं मेंबर्स को कट करूंगा तो क्या होगा, such that the truss structure divides, the truss structure divides into two separate parts, into two separate parts. देखिए तो जरा यहाँ पे क्या बात हो रही है, टू सेपरेट पार्ट्स में क्या हो जाएगा बताइए, ये डिवाइड हो जाएगा ट्रस का स्ट्रक्चर। जब मैं, जब मैं सेक्शन या फिर उसी को मैं बोलूंगा लाइन और कर्व से कट करूंगा, कट करूंगा रिक्वायर्ड मेंबर्स में, आ, जब मैं फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा तो। क्लियर बात है? तो चलिए तो जरा हम लोग कट करते हैं सेक्शन। ओके, देखिए तो यहाँ पे, आ, बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना था, है ना। तो मैं इस बीसी मेंबर को क्या करूंगा, कट करूंगा। क्या करूंगा, कट करूंगा बाय यूजिंग दी सेक्शन। लेकिन जब मैं, जब मैं सेक्शन से कट करने जाऊंगा, दैट मींस लाइन या फिर कर्व से कट करने जाऊंगा, राइट, इस स्टेप थ्री को यूज करके, तो आपको ना कुछ नोट पॉइंट है जिसको हमेशा ध्यान में रखना है। तो देखिए तो जरा ये नोट पॉइंट क्या है पहले, उसके बाद हम लोग सेक्शन से कट करेंगे मेंबर को। ओके, तो देखिए तो जरा लाइन, फर्स्ट नोट पॉइंट आप देखोगे, लाइन या फिर कर्व, जिसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं, सेक्शन, जिसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं बताइए तो सेक्शन बोलने वाले हैं, राइट, जिसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं, सेक्शन। बहुत ही केयरफुली सुनिएगा। लाइन और curve do not, do not cut, do not cut more than three members, more than three members. Very very most important point, very very most important note point, right, कि जो मैं लाइन या फिर कर्व जिसको मैं सेक्शन बोलूंगा उससे कट करने जाऊंगा मेंबर को, राइट। तो, तो जब मैं सेक्शन से कट करने जाऊंगा, है ना, आ, तो जब वो सेक्शन से मैं कट करूंगा ना मेंबर्स को, तो थ्री से ज्यादा मेंबर्स को कट नहीं करना चाहिए, थ्री से ज्यादा मेंबर्स को कट नहीं करना चाहिए। This is the first note point. Clear बात है? ओके, एज वेल एज इसी लाइन और कर्व के बारे में फिर से यहाँ पे नोट पॉइंट जो आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि लाइन और curve should be passed, should be passed through members only, should be passed through members only. Member से ही पास होना चाहिए डियर, मेंबर से ही पास होना चाहिए, but not, not through joint, but not through joint. Clear बात? तो चलिए फिर स्टेप थ्री, थ्री को यूज करके मैं क्या करता हूं, रिक्वायर्ड मेंबर में आ, है ना, रिक्वायर्ड मेंबर को कट करता हूं मैं। तो रिक्वायर्ड मेंबर क्या है, बीसी है, तो इसको कट करने जाऊंगा, राइट। तो ऐसे ही कट करूंगा मैं सो that, सो that पूरे ट्रस का जो स्ट्रक्चर है, पूरे ट्रस का जो स्ट्रक्चर है ये डिवाइड हो जाएगा टू सेपरेट पार्ट में, टू सेपरेट पार्ट में, राइट। तो मैं कैसे कैसे कट कर सकता हूं, देखिए जरा, थ्री मेंबर्स कट होना चाहिए बिल्कुल, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए इसका रीजन भाई बताऊंगा मैं, ठीक है। तो चलिए तो आ, इसको, इसको मैं यहाँ पे देखूंगा तो देखिए तो मैं इस तरह से कट कर सकता हूं। देखिए तो जरा, ये देखिए, एक लाइन से कट किया, एक लाइन से कट किया क्या जी, ओके। तो आप देखोगे ये दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड करेगा ये लाइन और जो लाइन है जिसको मैं क्या बोल रहा हूं, सेक्शन। तो इसको, इसको मैं बोल देता हूं लाइन वन, ठीक है। इस तरह से मैं कट कर सकता हूं, राइट। अब जब मैं, है ना, आ, लाइन से या फिर जिसको मैं बोल रहा हूं सेक्शन, सेक्शन से कट करूंगा रिक्वायर्ड मेंबर को, आ रही बात समझ में, जिसमें मैंने फोर्स को रिप्रेजेंट किया है, तो आप देखोगे मेरे को ना यहां पे ट्रस की स्ट्रक्चर को टू सेपरेट पार्ट्स में डिवाइड करना होगा जब मैं सेक्शन से कट करूंगा तो। तो जब मैं, जब मैं टू पार्ट्स में इसको डिवाइड करता हूं तो यहां देखोगे अननेसेसरी मेंबर्स भी कट हो रहे हैं, अननेसेसरी मेंबर्स भी कट हो रहे हैं जो मेरे लिए रिक्वायर्ड नहीं है। क्लियर है बात? तो सर वो कौन कौन से मेंबर है, बीई और एई, ये भी कट हो जा रहा है, देखो तो ये भी कट हुआ है ना, ये बीई और एई, राइट। तो Section Method क्या कहता है, उस मेंबर में, उस मेंबर में फोर्स को रिप्रेजेंट करिए, उस मेंबर में फोर्स को ड्रॉ करिए जो आपके लिए रिक्वायर्ड मेंबर है। तो रिक्वायर्ड मेंबर में तो हमने फोर्स को ड्रॉ कर दिया, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद ये कहा जा रहा है कि cut this member, cut this member, उस मेंबर को कट करना है, तो इसको मैंने कट भी कर दिया, क्लियर। लेकिन अननेसेसरी मेंबर्स भी कट हो रहे हैं डियर, तो अननेसेसरी मेंबर्स कट हो रहे हैं तो उसमें भी मेरे को अननेसेसरली यहाँ पे फोर्स को ड्रॉ करना होगा, अननेसेसरी फोर्स को ड्रॉ करना होगा। बहुत ही केयरफुली समझते जाइएगा डियर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए, तो ये बी सी बी मेंबर है तो ये हो जाएगा F B E, F B E, तो ये हो जाएगा फिर बताइए तो एफ बी ई। क्लियर बात है क्या? ये ए ई मेंबर भी अननेसेसरली कट हुआ है, ओके, तो यहां मैं बोल पाऊंगा एफ ए ई, यहां भी फोर्स को ड्रॉ कर देता हूं मैं, यहां भी फोर्स को ड्रॉ कर दूंगा। क्लियर बात है क्या? ए ई, और देखोगे मैं, मैं टेंसाइल नेचर ही लिया हूं मैं। क्लियर बात, ओके। तो सर मेरे को ये देखना है कि ये दो पार्ट में डिवाइड हुआ है कि नहीं हुआ है, तो देखिए तो जरा, ये सेक्शन कट किया हूं ना, सेक्शन जिसको वन नाम दिया हूं, तो आप देखोगे यहां पर आपका फोकस होना चाहिए, ये जो वन वन लिखा हूं यहां पर फोकस होना चाहिए। क्लियर बात है? तो देखोगे दो, दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड हुआ है, दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड हुआ है, ओके। तो इसमें मैं सपोर्ट रिएक्शन जिसको मैं फाइंड आउट करके रखा, रखा हुआ रहूंगा, इसको भी रिप्रेजेंट कर दूंगा। क्लियर है जी? ओके, तो बताइए तो जरा ये क्या है, R A X, R A X ये फाइंड हुआ रहेगा और ये हो जाएगा आर ए वाई, बिल्कुल क्लियर है। ये हो जाएगा आर डी वाई। क्लियर? आपका फोकस सिर्फ ये वाला डायग्राम में रहना चाहिए, राइट। इनको भी मैं और कुछ पर्पज से रखा हूं, तो आपका ये वाला फोकस इसमें रहना चाहिए, इस वाले में फोकस रहना चाहिए, ठीक है। तो देखेंगे आप ना, जब मैं सेक्शन से कट किया तो ये जो ट्रस की स्ट्रक्चर है दो, दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड हो जाए। This is the part, this is the another part, this is the first part, this, this is the another part, left hand side and right hand side, दो पार्ट में ये सेपरेट हो गया। बिल्कुल सर, बिल्कुल सही बोल रहे हो, क्लियर है, ओके। तो सर क्या यही पॉसिबिलिटी है क्या सेक्शन से कट करने का, यही पॉसिबिलिटी है क्या जब मैं बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा तो? नो, और भी पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, और भी पॉसिबिलिटी हो सकते हैं। तो सर बताइए तो और क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, ओके। तो मैं चाहूं, मैं चाहूं डियर, है ना, तो यहां पर आ, मेरे को बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू चाहिए ना, तो बीसी मेंबर में तो फोर्स को रिप्रेजेंट कर दिया हूं मैं, ओके। अब रेड कलर से मैं फिर से सेक्शन कट कर रहा हूं, मैं पॉसिबिलिटी बताते जा रहा हूं आपको, नंबर ऑफ पॉसिबिलिटी। तो देखिए तो जरा, आ, मैंने क्या कहा कि जो सेक्शन होगा वो लाइन हो सकता है, कर्व हो सकता है, राइट। तो क्या मैं ऐसा कट कर सकता हूं इस तरह से, लेकिन मेंबर्स कट होने चाहिए थ्री, थ्री कट होने चाहिए, मैक्सिमम थ्री कट होने चाहिए, उससे ज्यादा कट नहीं होना चाहिए, उससे ज्यादा कट नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये नोट पॉइंट को आप हमेशा याद रखना, ठीक है। तो थ्री मेंबर्स कट होना चाहिए। तो देखिए तो जरा, ये ऐसा कट करूंगा मैं, देखेंगे स्ट्रेट लाइन से, लाइन से कट करूंगा, सेक्शन यदि मैं लाइन लेता हूं तो ऐसा कट करूंगा तो थ्री हो जाएगा, क्लियर है। मैं चाहूं तो इसको ऐसा भी कट कर सकता हूं, बात तो वही है सर, कैसे, ये ऐसे ये भी तो सेक्शन हुआ ना, ऐसा भी तो कट कर सकता हूं क्या जी? तब भी थ्री मेंबर यहाँ पे कट हो रहा है ना, बीसी मेंबर, बीई मेंबर और एबी मेंबर, थ्री मेंबर ही कट हुआ, राइट। लेकिन हमारा काम की चीज क्या बताइए तो ये बीसी मेंबर, राइट। तो जिसमें हमको फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है, फोर्स का एनालिसिस करना है जिस मेंबर में, वो तो कट हो ही रहा है यहाँ पे, राइट। लेकिन, लेकिन हमको अननेसेसरी मेंबर्स भी कट करना पड़ जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ना, क्योंकि मैं दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड करना जाऊंगा डियर, किसको? ट्रस स्ट्रक्चर को। जब मैं मेंबर, अ, है ना, अ, सेक्शन से कट करूंगा मेंबर्स को, तो दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड होना जरूरी है, दो सेपरेट पार्ट में, राइट। तो यदि मैं इसी मेंबर्स को कट करता जो रिक्वायर्ड मेंबर है बीसी, राइट, बीसी मेंबर को ही कट करता जो रिक्वायर्ड मेंबर है, तो इस तरह से कट करता तो भाई ये कहाँ, कहाँ दो, दो पार्ट में डिवाइड होगा, दो पार्ट में कहाँ सेपरेट होगा ये, क्लियर है? ओके, तो जब भी ऑलवेज रिमेंबर, जब भी आप सेक्शन, सेक्शन से कट करोगे ट्रस की स्ट्रक्चर को, या फिर मैं बोलूं रिक्वायर्ड मेंबर्स को, ओके, तो, तो ट्रस का स्ट्रक्चर दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड होना चाहिए। क्लियर बात है? ओके, तो मैं, मैं इसको, अ, नेमिंग कर देता हूं सेकंड। क्लियर बात? ओके, तो बीसी मेंबर में तो फोर्स, अ, मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है क्योंकि मेरे लिए रिक्वायर्ड मेंबर है डियर ये, है ना। तो जब मैं सेक्शन कट करता हूं तो अननेसेसरी मेंबर्स भी कट हो जाते हैं, जैसा कि मैंने ये फर्स्ट वाले में दिखाया आपको। ओके, तो अननेसेसरी मेंबर्स भी कट हुए तो उसमें भी मैं फोर्स को रिप्रेजेंट करूंगा। ओके, तो देखेंगे ये बी, बीई मेंबर में, आ, मैं फोर्स को रिप्रेजेंट करना होगा, तो यहां तो मैंने है ना रिप्रेजेंट करके रखा हुआ है। ओके ना, और, और यहां मैं बात कर सकता हूं डियर, ये हो जाएगा आपके लिए ए बी, ये क्या हो जाएगा बताइए, A B, F A B और ये एफ ए बी। क्लियर है क्या बात? बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है। ओके, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ ना, एफ ए बी। ओके ठीक है, तो दो पार्ट में डिवाइड हो गया ये, क्लियर? कैसे? ये हो जाएगा आपका लेफ्ट हैंड साइड और इधर वाला राइट हैंड साइड। तो इसको यदि मैं दिखाऊं, इसको यदि मैं दिखाऊं कि ये कर्व सेक्शन से कट करने के बाद ये ट्रस की स्ट्रक्चर दो पार्ट में डिवाइड हुआ है, तो वो दोनों पार्ट को मैं दिखाना चाहूंगा डियर। तो देखेंगे मैंने रेड कलर से कट किया है, तो अब आपका फोकस होना चाहिए कि इसमें देखिए तो जरा यहाँ पे होना चाहिए। क्लियर बात है? ये देखेंगे ऐसा कट किया था मैं, ओके जी, ऐसा ही कट किया था ना, क्लियर। तो इस तरह से भी आप कट कर सकते हो। ओके आ, सर और कुछ पॉसिबिलिटी हो सकता था क्या? और कुछ पॉसिबिलिटी हो सकता था क्या क्योंकि मैं एफ बी सी में, अ, मतलब बी सी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा तो और कुछ पॉसिबिलिटी हो सकता था क्या सेक्शन कट करने का? तो यस, और भी पॉसिबिलिटी हो सकता था। तो देखिए तो जरा, मैं यहां पर आ, है ना, फिर से देखोगे मैं रेड कलर से ही कट कर रहा हूं। This is the BC member, तो मैंने बीसी मेंबर में पहले से ही फोर्स को रिप्रेजेंट करके रखा हुआ है क्योंकि ये मेरे लिए रिक्वायर्ड मेंबर। मैं जस्ट एग्जांपल से रिलेट कर रहा हूँ डियर, ठीक है। इसके बाद मैं अभी प्रॉब्लम कराऊंगा और क्लियर होगा आपको, ठीक है, बस समझते जाइए आप। आ, उसके बाद फिर मैं एक और सेक्शन भी मेरे लिए पॉसिबिलिटी लग रहा है जब मैं बीसी मेंबर फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा, तो कौन सा बताइए, तो ये भी तो दिख रहा है ना मेरे को, देखेंगे ये वाला इस तरह से। तो बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है तो ये मेरे लिए रिक्वायर्ड मेंबर हुआ। तो जब मैं सेक्शन कट करता हूं तो ट्रस के स्ट्रक्चर दो पार्ट में डिवाइड होना जरूरी है, इतना तो पता है आपको, सेपरेट होना जरूरी है दो पार्ट में। तो ये तभी सेपरेट होगा जब मैं अननेसेसरी मेंबर्स भी ऐसा कट करूंगा। ऑलवेज रिमेंबर, ऑलवेज रिमेंबर कि सेक्शन से जब आप कट करोगे, चाहे वो लाइन हो चाहे वो कर्व हो, ठीक है, मेंबर्स मैक्सिमम कने, है ना कट हो सकते हैं, तो थ्री मेंबर्स ही कट हो सकते हैं, उससे ज्यादा कट नहीं हो सकते। क्लियर बात? ओके, तो थ्री मेंबर है क्या, एक दो तीन, वन टू थ्री, थ्री मेंबर। तो इसको मैं थर्ड पॉसिबिलिटी बोल देता हूं ऐसा कट करने के लिए, जब मैं बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा तो। ओके, तो अननेसेसरी मेंबर्स क्या वो बताइए, तो सी ई सी डी, तो इसमें भी, इसमें भी मैं फोर्स को रिप्रेजेंट कर देता हूं क्या डियर, इसमें भी मैं फोर्स को ऐसा रिप्रेजेंट कर देता हूं एफ सी ई, बिल्कुल। तो ये भी क्या हो जाएगा, एफ सी ई, क्लियर है। यहां बात करूंगा तो ये हो जाएगा, बताइए तो जरा, एफ सी डी, ओके, और ये क्या हो जाएगा बताइए तो जरा, एफ सी डी, ये भी एफ सी डी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखेंगे ये, ये वाला एक पार्ट होगा और इसके जस्ट डाउन वाला एक पार्ट होगा। क्लियर बात है क्या? बिल्कुल, ये अपर वाला एक पार्ट होगा और ये डाउन वाला एक पार्ट होगा, ठीक है। तो इसको यदि मैं अलग से दिखाऊं तो देखेंगे ये वाला, ये देखेंगे ये वाला, यही है क्या, दो अलग अलग पार्ट। ये देखेंगे ये वाला पार्ट, ये देखोगे ये वाला पार्ट मेरा ये हुआ, ओके, और इसके जस्ट अपोजिट वाला पार्ट मेरा यहां से यहां तक का हुआ। क्लियर बात है जी? ओके सर, फाइन। तो यहां पे जब मैं बीसी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने जाऊंगा तो मेरे पास थ्री पॉसिबिलिटी हो रहे हैं डियर। कितने पॉसिबिलिटी हो रहे हैं? थ्री पॉसिबिलिटी। तो कौन सा मेरे को सेलेक्ट करना चाहिए, कौन सा मेरे को सेलेक्ट करना चाहिए, इसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले तो आगे अगला स्टेप जाता हूं मैं, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया? यहां तक समझ में आ गया क्या? ओके, एक बार रिपीट करता हूं मैं। सबसे पहला स्टेप क्या हुआ बताइए, इन सपोर्ट रिएक्शंस को फाइंड आउट करना by using the static equilibrium equation, summation fx equal to 0, summation fy equal to 0, net movement about any point equal to 0। तो मैं सपोर्ट रिएक्शन को फाइंड आउट कर लिया, बिल्कुल करेक्ट बात है सर। ओके, सेकंड स्टेप मेरा क्या हुआ, ड्रॉ फोर्सेस in required member. तो मैं एक रिक्वायर्ड मेंबर ले लिया था, क्या बताइए तो बीसी, ये बीसी मेरे लिए क्या हुआ, रिक्वायर्ड मेंबर, रिक्वायर्ड मेंबर, ठीक है, रिक्वायर्ड मेंबर। तो इसमें मैंने फोर्स को ड्रॉ किया, फिर क्या किया, फिर क्या किया डियर बताइए तो, ओके, और फोर्स को कैसा, टेंसाइल, मैं टेंसाइल अज्यूम करता हूं हमेशा। उसके बाद उस मेंबर को जो मेरा रिक्वायर्ड मेंबर है उसको मैं कट करूंगा by using this section, and that section that may be the line, curve, that may be anything, okay, line curve, basically line या फिर कर्व की ही बात करते हैं हम लोग, क्लियर। तो इससे मैं कट करूंगा तो अननेसेसरी मेंबर्स भी कट होंगे, ओके, क्योंकि मेरे को मैक्सिमम थ्री मेंबर्स ही कट करना है, राइट, मैक्सिमम थ्री मेंबर्स ही कट होना चाहिए जब मैं सेक्शन से कट करने जाऊंगा। और जब मैं कट करूंगा तो जो ट्रस का स्ट्रक्चर है वो दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, राइट। तो बीसी मेंबर मेरे लिए रिक्वायर्ड हुआ, इसको फाइंड आउट करने के लिए, इसमें फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मैंने थ्री पॉसिबिलिटी देखा, first, second, third, section cut करने का, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो यहां पे आप देख पाए कि दो अलग-अलग सेपरेट पार्ट में ये डिवाइड हो गया पूरे ट्रस का स्ट्रक्चर। क्लियर बात है, ओके। और ये जो पॉइंट है इसको भी आप याद रखना डियर, ओके, कि जो सेक्शन मैं यूज करूंगा चाहे वो लाइन हो चाहे वो कर्व हो, ठीक है, वो हमेशा मेंबर से पास होना चाहिए, right, should be pass through members only but not through joint. Joint से पास नहीं होना चाहिए जो सेक्शन कट किए हैं वो। क्लियर बात है? बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है, ओके। तो चलिए फोर्थ स्टेप में चलते हैं, फोर्थ स्टेप में चलते हैं, बहुत ही केयरफुली समझिएगा डियर और हर एक पॉइंट को नोट करिएगा। पहले तो आप समझते जाइए। Consider any one part, consider any one part for analysis. Analysis के लिए हमको किसी भी एक पार्ट को कंसीडर करना होगा, ठीक है, किसी भी एक पार्ट को कंसीडर करना होगा, राइट। तो मेरे पास तो भी फर्स्ट पॉसिबिलिटी देखा मैं, सेकंड पॉसिबिलिटी देखा और थर्ड पॉसिबिलिटी देखा। इस रिक्वायर्ड मेंबर बीसी में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने गया तो, है ना, तो ये थ्री पॉसिबिलिटी है डियर, कितने पॉसिबिलिटी बताइए, थ्री पॉसिबिलिटी, राइट। तो किसी भी, किसी भी आ, है ना पॉसिबिलिटी को आप देखोगे, चाहे वन टू थ्री, इसमें आप देखोगे दो सेपरेट पार्ट दिख रहा है डियर, यहां भी दो सेपरेट पार्ट है ट्रस की स्ट्रक्चर का, यहां भी दो सेपरेट पार्ट है, यहां भी दो सेपरेट पार्ट है, राइट। तो किसी भी एक पार्ट को आपको कंसीडर करना है फॉर द एनालिसिस, और फॉर द एनालिसिस कहने का मतलब जो रिक्वायर्ड मेंबर है उसमें फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करना, This is the, this is nothing but the analysis. Okay, this is the meaning of analysis. Clear बात है? ओके, तो जिस पार्ट को मैं कंसीडर करूंगा for the analysis, that is called, that is called configuration diagram, that is called configuration diagram. Clear? जिस पार्ट को मैं कंसीडर करूंगा, राइट, जिस पार्ट को मैं कंसीडर करूंगा, that is nothing but what, configuration diagram. Clear बात है? क्लियर है? ओके सर, फाइन। तो चलिए मैं कोई भी, कोई भी पॉसिबिलिटी की बात करता हूं। सपोज मैं इसमें, है ना, फर्स्ट पॉसिबिलिटी जिसमें सेक्शन ऐसा स्ट्रेट लाइन वाला यूज किया हूं, ये वाला, तो ये जो दो पार्ट में ऐसा डिवाइड हुआ ट्रस की स्ट्रक्चर, राइट, तो इसमें ना कोई भी एक पार्ट को मैं सेलेक्ट कर लेता हूं, राइट, कोई भी ऐसी रेंडमली। तो देखिए तो जरा इसको मैंने सेलेक्ट किया, आ, इसको क्या करता हूं मैं, ठीक है, ये ब्लू कलर से दिखाता हूं, ये वाले पार्ट को क्या किया मैं सेलेक्ट किया। तो कैसे करूंगा मैं, ये इस तरह से, इस तरह से आप, है ना, अलग से इसको क्या करोगे, हाईलाइट करोगे, राइट, कि इस पार्ट को मैंने कंसीडर किया भैया फॉर द एनालिसिस, राइट। तो जिस पार्ट को आपने कंसीडर किया उसको आप क्या बोलोगे, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम। इसको मैं क्या बोलने वाला हूं, कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन, इसको मैं नेमिंग कर देता हूं, पता है, ऐसी कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम। इसका कुछ अलग से पहचान तो होना चाहिए ना, इसलिए हम मैं इसको ना एक नेमिंग कर देता हूं, this is nothing but what, configuration diagram. क्योंकि मेरे पास दो, दो पार्ट है ट्रस की स्ट्रक्चर का, तो किसी भी एक पार्ट को मैं कंसीडर करूंगा एनालिसिस के लिए, तो ऐसे पार्ट को जिस, जिसको आप कंसीडर करोगे उसको मैं एक नेमिंग कर देता हूं, that is the configuration diagram. Clear? Okay sir, fine. ये तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी में हो गया। सेकेंड पॉसिबिलिटी में भी ऐसी आप बात कर सकते हो, सेकेंड पॉसिबिलिटी में भी आप ऐसी ही बात कर सकते हो डियर। ओके, तो, तो चलिए मैं इसमें ना इस पार्ट को कंसीडर कर लेता हूं, इस पार्ट को कंसीडर कर लेता हूं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले तो सपोर्ट रिएक्शन को दिखा देता हूं dear, R A X R A Y और ये बताइए तो आर डी वाई। क्लियर? तो मैं यहाँ पे ये सेकेंड वाले पार्ट को कंसीडर कर रहा हूं इस तरह से, ठीक है, ये यहाँ। तो जिसको मैं यहाँ पे है ना हाईलाइट कर रहा हूं, जिसको मैं कंसीडर कर रहा हूं, तो ये मेरे लिए क्या होगा बताइए, configuration, configuration diagram, configuration diagram. इधर थोड़ा फोकस करते जाना, ठीक है।
क्लियर दिखना चाहिए, ठीक है जी, यहां तक क्लियर है क्या? और थर्ड पॉसिबिलिटी कौन था बताइए तो जरा। थर्ड पॉसिबिलिटी ये वाला था डियर, है ना, तो दो पार्ट ये हुआ। तो चलिए तो इसमें, इसमें यदि मैं बात करूं, है ना, इसमें यदि मैं बात करूं तो कोई भी, कोई भी मैं रैंडम अभी सेलेक्ट कर ले रहा हूं, राइट। हम लोग जब प्रॉब्लम करेंगे तो और क्लियर होगा कि आपको एग्जैक्टली किसको करना चाहिए सेलेक्ट, है ना। कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन, लेकिन कैसे आपको सेलेक्ट करना चाहिए, है ना, जब प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे तो और क्लियर होगा, ठीक। तो चलिए तो जरा मैं ना यहाँ पे आ, इसको, इसको ना ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए तो ये, ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ इसके लिए। तो यहाँ पर मैं सपोर्ट रिएक्शन दिखाऊंगा आर ए एक्स और ये हो जाएगा आर ए वाई, ठीक है, ये हो जाएगा आर डी वाई, ठीक है जी। तो मैं ना यहाँ पे सपोज ये वाले को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये थर्ड वाले में, ठीक है। आ, ये कैसे होगा, हाँ ये वाले को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। ये देखेंगे दो पार्ट है ना, ये इसको मैं सेलेक्ट किया तो ये मेरे लिए क्या हुआ बताइए तो डियर, ये मेरे लिए हो गया कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम। ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, configuration diagram, configuration diagram, configuration diagram, ठीक। तो कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम का मतलब तो आपको समझ में आ गया कि ट्रस के स्ट्रक्चर दो पार्ट में डिवाइड होता है by using this section, that section, that may be the line और that may be the curve, है ना। तो जब दो पार्ट में डिवाइड होगा तो जिस पार्ट को आप एनालिसिस करने के लिए कंसीडर करोगे उसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं डियर, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम। क्लियर बात? ओके सर, आगे बढ़िए। स्टेप नंबर फाइव आते हैं, देखिए तो जरा, है ना। स्टेप नंबर फाइव क्या कहता है, in configuration diagram, in configuration diagram, okay, again apply, again apply the static equilibrium equation, again apply the static equilibrium equation. Clear बात है? ओके, तो यहां पे हमको फिर इक्वेशन की नीड क्यों पड़ रहा है पता है? क्योंकि है ना, आ, यही, यहीं पर तो हम लोग एनालिसिस करेंगे जी मेंबर फोर्स का, यहीं पर तो हम लोग एनालिसिस करेंगे। ओके, तो जो कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम है, है ना, उसमें, उसमें मैं फिर से बात करूंगा स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन की, राइट, स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन की। तो जो जो कॉन्फ़िगरेशन पार्ट रहेगा आपका, है ना, as per your chosen section, जिस तरह से आप सेक्शन चूज करोगे तो आप जिस पार्ट को सेलेक्ट करोगे जो आपके लिए कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम होगा उसमें आपको बात करना होगा स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन। ओके, और ये है ना, ये स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशन की बात करना होगा। उसके बाद, उसके बाद फिर क्या करोगे आप, find the internal reaction force. और इंटरनल रिएक्शन फोर्स मतलब what, internal reaction force means what, member force. In member force को आप फाइंड आउट कर लोगे, right, in those member, in those member, और दोज मेंबर का मतलब रिक्वायर्ड मेंबर, रिक्वायर्ड मेंबर। क्लियर बात है क्या? तो यहाँ पे जिस तरह मैं बात किया हूं एग्जांपल लिया, रिक्वायर्ड मेंबर क्या है मेरा, बीसी है। क्लियर है जी? ओके। नाउ अब मैं आपको एक रीजन बताता हूं, एक रीजन बताता हूं कि, कि, आ, जो लाइन और कर्व जो होते हैं, जिस, जिसको यूज करके आप ट्रस की स्ट्रक्चर को दो पार्ट में सेपरेट करोगे, ठीक है। इस लाइन या फिर कर्व को थ्री मेंबर्स है ना, थ्री मेंबर्स कट करना चाहिए, राइट, मैक्सिमम थ्री मेंबर्स, इस है ना, ये वाले जो सेंटेंस का मतलब यही हुआ, मैक्सिमम थ्री मेंबर्स ही कट करना चाहिए। क्या बोल रहे हैं देखो, लाइन और curve do not cut more than three member, मतलब थ्री मेंबर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, थ्री मेंबर ही हो सकता है मैक्सिमम, ठीक, क्लियर है। तो देखोगे जब मैं मेंबर्स को कट करता हूं by using this section, right, तो यहां भी देखोगे थ्री मेंबर कट हुआ है, यहां भी थ्री मेंबर कट हुआ है, यहां भी थ्री मेंबर कट हुआ है। अब थ्री मेंबर कट होने से आपके पास अननोन पिक्चर में आया, अननोन पिक्चर में आया तो देखोगे थ्री मेंबर तो थ्री अननोन, इतना सब बात समझ में आता है। थ्री मेंबर तो three unknown, internal reaction force, member force unknown ही तो है, उसी को फाइंड आउट करना है। तो थ्री मेंबर मतलब थ्री अननोन, राइट, और थ्री अननोन मतलब आपको कितना इक्वेशन चाहिए, एटलीस्ट थ्री तो चाहिए ही ना, थ्री इक्वेशन चाहिए ना, ओके। तो हमारे पास आप देखोगे कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में जब मैं मेंबर फोर्स को फाइंड आउट करने जाऊंगा तो मेरे पास अवेलेबल इक्वेशन कितने हैं बताइए, अवेलेबल इक्वेशन कितने हैं, summation F x equal to zero, summation F equal to zero, net moment about any point equal to zero. Configuration diagram में मेरे पास इतने इक्वेशन अवेलेबल है, क्लियर है। तो यदि मैं, यदि मैं जब कट करने जाऊंगा by using this section member को, तो मोर देन यदि थ्री हो जाता, मोर देन यदि थ्री हो जाता तो आप, आप देखिए डियर, मोर देन थ्री होता मतलब मान लो फोर मेंबर्स फाइव मेंबर्स को कट कर दिया। सपोज आपने ये वाला ऐसा कट कर देता, देखिए तो जरा ये आ, आपको यदि बी, बी मेंबर मान लो बी मेंबर में फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की बात होती तो आप ना इस तरह से यदि कट कर देते, इस तरह से लाइक दिस, तो कितने मेंबर कट होता, one two three four, four member cut होता। और फोर मेंबर कट होता है मतलब one two three four, four unknown picture में आता है यार, और फोर अननोन पिक्चर में आता तो आप देखो तो यहाँ पे summation F x equal to zero, summation F equal to zero, net moment about any point equal to zero, three equation है और फोर अननोन, कैसे फाइंड आउट करते डियर, कैसे फाइंड आउट करते? तो यही रीजन है डियर, यही रीजन है कि जब मैं सेक्शन से कट करने जाऊंगा रिक्वायर्ड मेंबर को, राइट, तो अननेसेसरी मेंबर्स भी कट होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि टोटल मेंबर कट होना चाहिए थ्री, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, राइट। तो सर उससे कम मेंबर्स कट हो सकते हैं क्या? बिल्कुल, बिल्कुल हो सकते हैं डियर। आपके पास अवेलेबल कितने बताइए तो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में मेंबर फोर्स को फाइंड आउट करने के लिए थ्री इक्वेशन है as per the step number five. Okay, तो थ्री इक्वेशन है भैया, राइट। लेकिन आप ऐसे सेक्शन कट कर रहे हो, है ना, ऐसे सेक्शन से कट कर रहे हो मेंबर्स को कि दो ही मेंबर कट हो जा रहा है। तो मैं बोल रहा हूं it is possible, two member मतलब टू अननोन फोर्स आएंगे और टू अननोन है और आपके पास अवेलेबल इक्वेशन थ्री है ना डियर यहाँ पे, तो आप उन दो अननोन को तो फाइंड आउट कर ही सकते हो। सपोज, सपोज इस ट्रस के स्ट्रक्चर में आपको कह दिया जाए, आपको कह दिया जाए कि F C D equal to how much, ये फाइंड आउट करना है। मतलब ये आपके लिए सपोज ये क्या है, रिक्वायर्ड है, समझते जाइएगा एफ सी डी। ओके, तो सेक्शन, सेक्शन काटने का जो पॉसिबिलिटी है, सेक्शन कट करने का जो पॉसिबिलिटी है, ये वाला भी हो सकता है क्योंकि सीडी, सीडी फोर्स इसमें भी आ रहा है। ये वाला मतलब ये कौन सा पार्ट, ये थर्ड वाला, देखो तो जरा आ रहा है क्या सीडी, क्लियर है। और ये अननेसेसरी कट हो गया, सी मेंबर और बीसी मेंबर, क्लियर। मैं चाहूं, मैं चाहूं तो इसको इस तरह से भी ऐसा सेक्शन कट कर सकता हूं इस मेंबर में, राइट, सीडी मेंबर में फोर्स को रिप्रेजेंट करूंगा और, और ऐसा सेक्शन कट कर दूंगा, क्लियर। तो आप देखोगे अननेसेसरी मेंबर्स कट हुए कितने, एक यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देता हूं इसको भी फिर, है ना, कट हुआ मतलब मेरे को रिप्रेजेंट करना ही होगा। तो F C D F C D, clear है क्या बात? बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है। तो आप देखो है ना, यहां पे जब मैं, जब मैं इस सेक्शन से कट किया, इसको नेमिंग कर देता हूं मैं, this is the section number four, तो भी आ, ये ट्रस का स्ट्रक्चर है वो दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड हो रहा है। और ऑलवेज रिमेंबर दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड होना जरूरी है, राइट। तो देखिए तो जरा ये इस तरह से डिवाइड होगा क्या, देखो तो ऐसे कट किया तो क्लियर बात है। तो यहां पे यदि मैं सपोर्ट रिएक्शन दिखाना चाहूं तो देखो R A X R A Y, clear बात, और ये हो जाएगा आर डी वाई, ओके जी। तो यदि मैं कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम यूज करूं, सपोज मैं ये वाला कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम यूज कर रहा हूं और मेरे को चाहिए क्या, ये क्या है बताइए, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम है ना, ये वाला पार्ट को कंसीडर किया तो मेरे लिए कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम हुआ। मेरे को चाहिए क्या बताइए यहां से एफ सी डी, ओके। अब कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में अवेलेबल इक्वेशन कितने हैं बताइए तो, summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero, net moment about any point equal to zero, three equation है। अब यहां पे आप देखोगे तो अननोन कितना हो रहा है मेरे कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में, दो अननोन हो रहा है।
तो मैं थ्री अवेलेबल है मेरे पास, है ना, ऐसा ऐसा जरूरी तो नहीं है कि थ्री अवेलेबल है तो सबको यूज करो, ऐसा तो नहीं है ना भाई। मेरे को जितना रिक्वायर्ड है इक्वेशन अननोन को फाइंड आउट करने के लिए उतना यूज करूंगा नहीं डियर। हो सकता है मैं यहाँ पे, है ना, जैसे मेरे को दो अननोन दिख रहा है तो दो अननोन के लिए दो इक्वेशन यूज कर सकता हूं, तो हो सकता है मैं एक ही इक्वेशन यूज करके जो मेरे लिए रिक्वायर्ड है उसको फाइंड आउट कर पाऊं। सर कैसे, तो देखिए तो जरा, यहाँ पे आर डी वाई की वैल्यू ऑलरेडी नोन है, ऑलरेडी नोन है, कहां से, स्टेप नंबर वन से, स्टेप नंबर वन से यहाँ नोन हो चुका है ना, क्लियर है, ओके। तो, तो देखिए तो जरा, है ना, यहाँ पे यदि मैं एक ही इक्वेशन की बात करूंगा तो सबसे पहले आर डी वाई को इधर शिफ्ट कर दूंगा इस तरह से, R D Y by using the principle of transmissibility of force, okay. तो उसके बाद ये एफ सी डी का दो कंपोनेंट आएगा, राइट, एक वाई डायरेक्शन एक एक्स डायरेक्शन, क्लियर, फोकस करना इधर ना, फोकस करना। तो वाई डायरेक्शन में एक ही इक्वेशन जैसे यूज करूं, summation F Y equal to zero, तो नहीं फाइंड आउट हो जाएगा जी, नहीं फाइंड आउट हो जाएगा। आर डी वाई नोन है, क्लियर, और एफ सी डी वाई का जो भी कंपोनेंट आएगा साइन कंपोनेंट इसके साथ बैलेंस हो जाएगा और ये वाला वैल्यू मैं फाइंड आउट कर लूंगा। कितना इक्वेशन यूज किया, एक ही इक्वेशन यूज किया, क्लियर है। तो इन शॉर्ट यदि मैं बात करूं, इन शॉर्ट यदि मैं बात करूं, है ना, तो जब सेक्शन से कट करने जाओगे मेंबर्स को, तो मेंबर्स थ्री से ज्यादा कट नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम, राइट, या फिर मैं बोलूं कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम तो चलो छोड़ो कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम, वो तो आप जिसको सेलेक्ट करते हो उसको हम लोग कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम बोलते हैं। कोई भी पार्ट, कोई भी पार्ट की बात करो, कोई भी पार्ट के लिए आपके पास जो इक्वेशन जो अवेलेबल होगा वो कितना होगा, थ्री होगा। बात अलग है कि आप, आपको कितना नीड पड़ रहा है। अवेलेबल का मतलब इतना यही होता है कि आप, आपके पास अवेलेबल ही थ्री है भैया, और आपको जरूरत कितना उसके हिसाब से यूज करोगे। लेकिन थ्री से ज्यादा तो नहीं है ना, यहाँ पे देखोगे किसी भी पार्ट के लिए, इसके लिए बात करो, इसके लिए बात करो, इसके लिए बात करो, है ना, इसके लिए बात करो, किसी भी पार्ट के लिए, है ना, तो थ्री से ज्यादा तो नहीं है। तो थ्री से ज्यादा नहीं है मतलब भैया अननोन्स थ्री से ज्यादा तो दिखना ही नहीं चाहिए जब आप सेक्शन कट करोगे तो, क्लियर है, क्योंकि थ्री इक्वेशन है, राइट। तो मैं कह सकता हूं, मैं कह सकता हूं कि लाइन और curve do not cut, do not cut more than three member, right, but it is possible कि हम थ्री से कम मेंबर्स को कट कर सकते हैं, थ्री से कम मेंबर्स को कट कर सकते हैं। क्लियर है क्या बात, क्लियर है जी, ओके। तो इस तरह से हम लोग स्टेप फॉलो करेंगे डियर, इस तरह से हम लोग स्टेप फॉलो करेंगे। तो एक नोट पॉइंट और बचा है आपके लिए। सर क्या है वो नोट पॉइंट, देखिए यहाँ पे कौन सा step, step number five, note point, ठीक। देखिए तो यहाँ पे स्टेप नंबर फाइव किसके लिए बात हो रहा है, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम, और उसको कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम बोलेंगे जिसको हम, जिस पार्ट को हम सेलेक्ट करेंगे फॉर द एनालिसिस पर्पस, उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम। तो इन कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम, है ना, इसमें जो इक्वेशन यूज कर रहे हो summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero, net moment about any point equal to zero, किसके लिए यूज कर रहे हो, मेंबर फोर्स को फाइंड आउट करने के लिए। तो इस इक्वेशन में ये जो नोट पॉइंट है इसी के लिए बात हो रहा है, इस इक्वेशन में in summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero, net moment about any point equal to zero. इन इक्वेशंस में मेरे को फोर्स को इन्वॉल्व करना होगा, फोर्स को इन्वॉल्व करना होगा, मतलब मैं देखूंगा net force in X direction equal to zero, net force in Y direction equal to zero, और net moment about any point equal to zero बोलूंगा तो, तो वहां भी फोर्सेस के कारण मोमेंट की बात करूंगा। तो ध्यान से सुनिएगा, in summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero, net moment about any point equal to zero, only those forces must be considered in equations में, only those forces must be considered which are involved in a configuration diagram only. यहाँ पे only भी लिख देता हूं, in a configuration diagram only. Clear बात है? देखिए जरा, मैं यहाँ पे जैसे कि सपोज बात किया है ना, ये यहीं पे चलिए बात करता हूं मैं, ये वाला कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम, ठीक है। तो यदि मैं यहाँ पे summation F X equal to zero की बात किया, ओके फोकस करना तो भैया, summation F X equal to zero की बात किया तो मैं क्या बोलूंगा, कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम ये सेलेक्ट किया हूं, तो summation F X equal to zero, तो नेट फोर्स क्या हो जाएगा मेरा, minus F D E, clear है क्या, निगेटिव एक्स डायरेक्शन, और एफ सी डी का cos component plus F C D cos theta, okay यही आएंगे, इक्वल टू जीरो। मैं इधर जो, अ, रिमेनिंग पार्ट होगा, रिमेनिंग पार्ट जिसको मैंने सेलेक्ट नहीं किया हुआ है, उसमें जो फोर्सेज आ रहे हैं उसको कंसिडर नहीं करूंगा, मैं नहीं करूंगा, मैं सिर्फ फोकस मेरा रहेगा किसमें बताइए तो कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में, मेरे कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में फोकस रहेगा। और जब मैं इस कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में इक्वेशन अप्लाई करूंगा summation F X equal to zero, तो नेट फोर्स मैं बात करूंगा in X direction equal to zero, तो जो फोर्सेस होंगे वो कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम के ही फोर्स होंगे। क्लियर बात है, राइट, ओके। तो यहाँ पे यदि गलती से आप इधर के भी फोर्स को कंसिडर कर लेते हो ना तो ठीक है, ये F D E F C D तो इसमें दिख रहा है मतलब ठीक, लेकिन ये डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू तो इस पार्ट के लिए फोर्स हो जाएगा ना। तो ध्यान रखिएगा हमेशा कि हम लोग, हम लोग जब, जब पार्ट सेलेक्ट करते हैं किसी भी एक पार्ट को, that is called configuration part, configuration diagram, ठीक है। तो इक्वेशन अप्लाई करने जाएंगे, इक्वेशन अप्लाई करने जाएंगे, summation F X equal to zero, summation F Y equal to zero, net moment about any point equal to zero, तो उस इक्वेशन में only those forces must be considered which are involve in configuration diagram, इसमें जो दिख रहा है इसी को, राइट। यदि मैं summation F Y equal to zero की बात करूंगा तो इसी में ही मेरा फोकस रहेगा, मतलब ये देखोगे इसको तो मैंने इधर शिफ्ट कर दिया है ना, तो ये आर डी वाई पॉजिटिव हो जाएगा क्या, plus R D Y positive, ठीक है, और एफ सी डी का साइन कंपोनेंट ये भी पॉजिटिव हो जाएगा, तो F C D sine theta equal to zero, equal to zero. जब मैं, जब मैं यहाँ पे मोमेंट की बात करूंगा, मोमेंट इक्वेशन के डियर, है ना, तो किसी भी पॉइंट के अबाउट मैं मोमेंट की बात करूंगा तो इन्हीं फोर्सेस के कारण मोमेंट की बात करूंगा, इधर वाले फोर्सेस के कारण मोमेंट की बात नहीं करूंगा, ठीक है। तो अभी मेरे पास स्पेस नहीं है, है ना, तो मैं जब प्रॉब्लम कराऊंगा तो आपको इसको और क्लियर करूंगा मैं, ठीक है, मोमेंट इक्वेशन को। क्लियर है बात? ओके, तो इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखिएगा dear, most of the student यहीं पे फंसते हैं, यहीं पे फंसते हैं कि जो पार्ट आप सेलेक्ट किए रहोगे for the analysis purpose that is called configuration diagram. तो जब, जब आप मेंबर फोर्स फाइंड आउट करने जाओगे तो ये इक्वेशन जो आपके पास अवेलेबल होगा as per the step number 5, तो इन इक्वेशंस को जब अप्लाई करोगे तो इनमें जो फोर्सेस इन्वॉल्व रहेंगे डियर, वो फोर्सेस हमेशा हमेशा आपको कंसीडर करना होगा कॉन्फ़िगरेशन डायग्राम में जो इन्वॉल्व है उसी को, रिमेनिंग पार्ट वाले को आपको कंसीडर नहीं करना है। तो ये है डियर Section Method का पूरा का पूरा कंसेप्ट। इसी वे में ही हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आप देख रहे होंगे कि काफी लेंदी प्रोसेस है ना, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है डियर, है ना। जैसे मैं ज्वाइंट मेथड में आपको बताया नंबर ऑफ स्टेप, छोटे छोटे स्टेप में, बेसिक स्टेप्स में ब्रेक करके बताया था, लेकिन आज के डेट में मैं कहूँ तो ज्वाइंट मेथड आपके लिए एकदम से ऐसा हो गया होगा कि मतलब कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करने जाओगे आसानी से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। यही रीजन है कि मैं ना, मैं छोटे छोटे कॉन्सेप्ट में ब्रेक करके आपको बता रहा हूँ, राइट। दो तीन क्वेश्चन करेंगे तो ये भी है ना, इसमें भी आप मास्टर हो जाओगे डियर। Section Method, Section Method में आप देखिएगा Section Method को अप्लाई करने में आप मास्टर हो जाओगे। क्लियर है बात? ओके डियर, तो चलिए फिर आप ना एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं कैमरा होल्ड कराता हूं, राइट। हर एक पॉइंट्स को नोट कीजिएगा, राइट, चाहे वो पॉइंट्स बोर्ड में लिखा हुआ हो, चाहे वो पॉइंट्स मैं बोल के, बोल के आपको समझाया हुआ होऊंगा और बोर्ड में ना लिखा हो, तो हर एक पॉइंट्स को आप नोट कीजिएगा, राइट। और जब हम प्रॉब्लम करेंगे तो, तो फिर काफी हेल्प, हेल्प मिलने वाला है डियर। ये जितने भी मैं पॉइंट्स जो छोटे-छोटे पॉइंट्स में ब्रेक करके Section Method के कंसेप्ट को आपको डिस्कस किया आज, है ना, इस सारे पॉइंट्स आपके लिए यूजफुल होने वाले हैं, राइट, काफी हेल्पफुल होने वाले हैं। ओके, तो हर एक पॉइंट्स को नोट कीजिएगा आप। मैं बहुत ही आराम से आपको समझाया डियर Section Method के कंसेप्ट को, राइट। कहीं पर भी मैं ऐसा नहीं किया कि है ना बहुत ही जल्दबाजी में समझा दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, राइट। तो उतना ही पेशेंस के साथ, राइट, आप, आ, वीडियो लेक्चर को देखिएगा, कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा, ओके। नहीं तो फिर हम प्रॉब्लम करने जाएंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे by using the Section Method, है ना, तो फिर आ, हो सकता है कहीं पे फिर आपको प्रॉब्लम हो जाए कंसेप्चुअली, राइट। इसीलिए वीडियो लेक्चर्स को मैं बहुत ही आ, आराम से डील किया हूँ आज की वीडियो लेक्चर जैसे आप देखोगे तो, है ना, तो आप उतना ही पेशेंस के साथ पूरे एंड तक लेक्चर को देखिएगा, कोई भी, कोई भी जगह आप स्किप मत कीजिएगा, ओके।
हो गया क्या? तो चलिए डियर, है ना, मैं आज के लेक्चर को यहीं पास एंड करता हूँ, राइट। यदि मैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन कराऊँ तो हो सकता है काफ़ी लेंदी हो जाए लेक्चर, तो मैं, मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, है ना, प्रॉब्लम्स लेके आऊँगा, ट्रस का प्रॉब्लम, जिसमें मैं Section Method से, राइट, सॉल्व करूँगा ट्रस के प्रॉब्लम को। ओके, तो जरूर आप फीडबैक दीजिएगा कैसा लग रहा है आपको लेक्चर, राइट। फीडबैक आप दिया करें डियर, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ओके, और वीडियो लेक्चर को आप शेयर कीजिए डियर। और मैं आपको, है ना, फिर से बताना चाहूँगा कि जो ट्रस का भी चैप्टर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ पूरा कवर करूँगा डियर, कहीं पर भी कोई भी कंसेप्ट स्किप नहीं करूँगा, हर एक वैरायटी की प्रॉब्लम कराऊंगा आपको, राइट। और ये बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक होता है जैसे कि आपको पता है, है ना। तो अभी तक जितने भी लेक्चर्स आपको प्रोवाइड हो चुका है ट्रस के ऊपर, राइट, आप काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ, ओके। और हर एक कंसेप्ट आपके क्लियर हो रहे होंगे, तो आप ना बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और वीडियो लेक्चर जरूर शेयर कीजिएगा डियर, है ना। मैं चाहता हूं कि ट्रस, ये ट्रस का जो कंप्लीट, कंप्लीट वीडियो लेक्चर है वो हर एक स्टूडेंट्स के पास पहुंचे, राइट, ऐसा मैं चाहता हूं। तो बस इतना बस कीजिएगा, आप वीडियो लेक्चर शेयर कीजिएगा जितना हो सके उतना, राइट। और, और फीडबैक ना बिल्कुल आप दिया करें डियर, क्लियर है, ओके। तो चलिए फिर मैं चलता हूँ फिर, थैंक यू सो मच।